गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स मैं स्माइल से प्रभा। आज मैं आपको एक थिएटर शो दिखाऊँगी, जिसका नाम है tense. आज हम tense के बारे में सीखेंगे। बच्चों, आप कोई भी काम करते हैं तो वो किसी ना किसी समय होता है। tense का मतलब होता है काल या समय, यानी कि किसी भी काम के होने का समय ही tense कहलाता है। बच्चों, tense तीन प्रकार के होते हैं। पहला होता है प्रेजेंट tense, यानी कि वर्तमान काल। दूसरा होता है पास्ट tense, पास्ट का मतलब बीता हुआ समय या भूतकाल। और तीसरा होता है फ्यूचर tense, फ्यूचर मतलब आने वाला समय या भविष्य। तो tense के कौन कौन से प्रकार है? पहला है प्रेजेंट tense, दूसरा है पास्ट tense और तीसरा है फ्यूचर tense. बच्चों, अब हम सबसे पहले समझेंगे प्रेजेंट tense के बारे में। हेलो बच्चों, मैं हूं प्रेजेंट tense. प्रेजेंट का मतलब अभी जो समय चल रहा है उसके बारे में या वर्तमान काल। बच्चों, मैं चार प्रकार का होता हूं। उसमें जो सबसे पहला प्रकार है वो है सिंपल प्रेजेंट tense. बच्चों, सिंपल प्रेजेंट tense का प्रयोग उन सेंटेंस में किया जाता है जिसमें बार-बार किए जाने वाले काम या आदतों के बारे में बात की जाती है या किसी सार्वभौमिक सत्य की जाती है। तो बच्चों, जब मेरा प्रकार का सेंटेंस बनाते हैं या सिंपल प्रेजेंट tense का सेंटेंस बनाते हैं तो उसमें वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ एस या ईएस लगता है, पर आई, वी, यू और दे के साथ केवल वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगती है, उसमें एस या ईएस नहीं लगता। जबकि ही, she, it या किसी नाम के साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ एस या ईएस लगता है। जैसे कि गो वर्ब जो है, यदि उसका प्रयोग किया जाए ही के साथ तो वो बनेगा he goes और गो के साथ लगेगा हमेशा ईएस। इसी तरीके से यदि मैं बोलूं she plays तो प्ले के साथ लगेगा S. She works, it works, Meera works. तो बच्चों, जब सिंपल प्रेजेंट tense का सेंटेंस बनाया जाता है तो उसमें वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ एस या ईएस लगता है, पर ही, she, it या किसी नाम के साथ, और आई, वी, यू, दे के साथ केवल वर्ब की फर्स्ट फॉर्म ही लगती है। बच्चों, कुछ वर्ब्स ऐसी होती हैं जिनके साथ एस लगता है, जैसे प्ले के साथ लगेगा प्लेज, इसी तरीके से जंप के साथ लगेगा जंप्स। और कुछ वर्ब ऐसी होती हैं जिनके साथ ईएस लगता है, जैसे कि गो। अगर गो को हम किसी सब्जेक्ट के साथ प्रयोग करें, जैसे ही, she, it या किसी नेम में से, तो ये बनेगा he goes.
Watch, she watches. बच्चों, इस प्रकार सिंपल प्रेजेंट tense के सेंटेंस बनाने के लिए आपको सब्जेक्ट को देख करके उसके साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगानी है और यदि सब्जेक्ट ही, she, it या कोई नाम है तो आपको वर्ब के साथ एस या ई एस लगाना है और यदि subject I, we, you, they है तो आपको वर्ब की फर्स्ट फॉर्म ही लगानी है। इस प्रकार से आपको मेरे सेंटेंस बनाने हैं। बच्चों, मेरा दूसरा प्रकार है प्रेजेंट कंटिन्यूअस tense. मेरा प्रयोग तब होता है जब वर्तमान या चल रहे समय में किसी काम के जारी रहने के बारे में पता लगता है। जैसे कि I am working, मैं काम कर रहा हूँ। We are working, हम काम कर रहे हैं। बच्चों, मेरा जब सेंटेंस बनाया जाता है और आई सब्जेक्ट होता है तो आई के साथ हमेशा एम हेल्पिंग वर्ब के रूप में लगता है और वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ आईएनजी जुड़ जाता है। जैसे कि I am playing, play के साथ हमने आईएनजी जोड़ा और वो बना I am playing. इसी तरीके से यू, वी और दे जब सब्जेक्ट हो तो उसके साथ जो हेल्पिंग वर्ब लगती है वो है आर और वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ आईएनजी लगता है। जैसे they are working, you are working. इसी प्रकार जब ही, she, it और किसी नाम को सब्जेक्ट के रूप में प्रयोग किया जाता है तो हेल्पिंग वर्ब लगती है इज और वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ लगता है आईएनजी। जैसे रीना is cooking, Reena खाना पका रही है। He is jumping, वह कूद रहा है। तो इस प्रकार बच्चों प्रेजेंट कंटिन्यूअस tense होता है, उसके अंदर वर्तमान समय में यानी कि चल रहे समय में किसी काम के जारी रहने के बारे में पता लगता है। तो बच्चों, इस प्रकार आज आपने कुछ एग्जाम्पल्स के जरिए सिंपल प्रेजेंट tense और प्रेजेंट कंटिन्यूअस tense के बारे में समझा और जाना। नेक्स्ट वीडियो में हम पास्ट tense के बारे में जानेंगे। तब तक के लिए बाय बाय।